दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to clear RAM cache. तो RAM cache को किस तरह हम क्लियर कर सकते हैं Microsoft Windows 10 and Windows 11 में। मेमोरी तो टॉप पर अगर हम देखें तो हमारे पास सिक्स जी बी रैम है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सिक्स जी बी, और बॉटम में अगर हम देखें तो इस सिक्स जी बी में से कैशे मेमोरी जो है one point three G B used है। तो किस तरह हम इसको फ्री कर सकते हैं और अपने पीसी की स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमने अपना ब्राउज़र ओपन करना है। तो जैसे ही हम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे, यहाँ पर हमने टाइप करना है रैम मैप। तो फर्स्ट लिंक के ऊपर हमने क्लिक करना है रैम मैप। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसका नेक्स्ट पेज हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। इसको स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद डाउनलोड रैम मैप, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो जैसी ये फाइल हमारे पास डाउनलोड हो जाएगी, डाउनलोड हिस्ट्री में इसको चेक कर सकते हैं, टॉप पर हम देख सकते हैं। इसको हमने ओपन कर लेना है, सिंपल ओपन फोल्डर करेंगे इसको। तो जैसे ये प्रोसेस कर लेंगे तो डेस्कटॉप पर आएंगे। डेस्कटॉप पर आने के बाद इसको हमने एक्सट्रैक्ट करना है। तो जैसे ही डाउनलोड फोल्डर से इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे डेस्कटॉप पर, तो येलो फोल्डर हमारे पास अपीयर हो चुका है। यहाँ पर हम देख सकते हैं रैम मैप का जो लेफ्ट साइड पर फोल्डर है, इसके ऊपर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं। हमने रैम मैप 64 को ओपन करना है, राइट क्लिक करेंगे और ओपन कर लेंगे, या डबल क्लिक करके भी इसको ओपन कर सकते हैं। चंद सेकंड वेट करने के बाद एक मिनी बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा रैम मैप का। तो इन दोनों बॉक्स को आपने ऐसे ही रखना है। टॉप पर हमारे पास यानी कि रैम मैप जो है, इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है, टैब्स हैं, फाइल है, एम्प्टी है और इसके बाद सेटिंग और हेल्प है। तो आपने जो अप्लाई करना है वो एम्प्टी पे करना है। तो जैसे इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ड्रॉप डाउन लिस्ट में हमने सेलेक्ट करना है एम्प्टी स्टैंड बाय लिस्ट। तो जैसे ही हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे और लेफ्ट साइड पर हमारे पास जो RAM cache है, यहाँ पर हम देख सकते हैं 1.4 है, ये हमारे पास यहाँ से क्लियर हो जाएगी। टॉप पर अगर हम देखें तो एम्प्टी स्टैंड बाय लिस्ट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लियर मेमोरी में हम देख सकते हैं हमारी जो रैम मेमोरी है वो क्लियर हो चुकी है। इससे हमारे पीसी की जो स्पीड है काफ़ी फास्ट होने वाली है। आपने एक से दो या तीन दफ़ा यही प्रोसेस करना है तो तमाम कैशे क्लियर हो जाएगी। इससे क्या होगा, हमारी विंडोज़ की जो स्पीड है या परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतर होने वाली है। तो इस तरह आप अपनी रैम को क्लियर कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट Windows 10 में।